हाँ तो अपन 3.1 कंप्लीट कर चुके थे, आज अपन 3.2 स्टार्ट करेंगे और बहुत ही ज़बरदस्त एक्सरसाइज है। इसमें आप क्या सीखेंगे? इसमें आप सीखेंगे प्रतिस्थापन विधि। क्या सीखेंगे? प्रतिस्थापन विधि बहुत ज़बरदस्त विधि है। हालांकि इसके बाद में अपन विलोपन विधि भी सीखेंगे। इस बार दो ही विधि हैं आपके कोर्स में। जो वज्र गुणन विधि होती थी, जिसको अपन A one A two B one B one बटा बी टू सी वन बटा सी टू वाली, वो हट गई है। बी वन बटा बी टू नहीं, B one B two A one A two C one C two करके वज्र गुणन विधि हुआ करती थी लास्ट ईयर, वो कोर्स में डिलीट हो गई। अब दो ही विधियां हैं अपने। तो आज अपन बात करेंगे उसकी, करेंगे प्रतिस्थापन विधि। एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, ध्यान से पहले मेरी बातों को सुनो। एग्जाम में क्वेश्चन नहीं आएगा कि ऐसे कोई क्वेश्चन दे रखा होगा और आपसे साफ साफ कहेगा कि निम्न समीकरण, निम्न रैखिक समीकरण को प्रतिस्थापन विधि से हल कीजिए या फिर निम्न रैखिक समीकरण को विलोपन विधि से हल कीजिए। वो लिखा रहेगा कौन सी विधि है, ठीक है। तो मस्त रहो आराम से, दोनों विधियां शानदार तरीके से सिखाऊंगा, जिंदगी में नहीं भूलोगे ये और है, ठीक है। बस आराम से पढ़ते जाइए। पहला क्वेश्चन है कि निम्न रैखिक समीकरण युग्म को प्रतिस्थापन विधि सॉल्व कीजिए। इसका फर्स्ट पार्ट है x प्लस वाई बराबर फोर्टीन और x माइनस वाई बराबर फोर, ठीक है। यानी कि जो इसका फर्स्ट पार्ट है वह है x प्लस वाई बराबर फोर्टीन और जो दूसरा है वह है आपका x माइनस वाई बराबर चार, ठीक है। x माइनस वाई बराबर चार, ये दो समीकरण है, x प्लस वाई बराबर फोर्टीन और x माइनस वाई बराबर फोर। दो समीकरण। आपको सबसे पहले क्या करना है, ऐसा समीकरण बनाना है, समीकरण एक और समीकरण दो। फिर कोई सा भी समीकरण ले लो, कोई सा भी समीकरण ले लो जो आपको ठीक लगे। वैसे आप हमेशा क्या लेना कि समीकरण एक ले लेना, समीकरण एक से हमेशा, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा पहले लिखना भी है, सुनो सुनो, सबसे पहले काम करना, पूरा सिस्टमेटिक ढंग से लिखाता हूँ आपको, ठीक है। अलग कलर से लिखते हैं, चलो फिर हल, हल करके लिखो प्रतिस्थापन विधि, ये भी हेडिंग में लगानी है आपको यहाँ पर सोल्यूशन में, प्रतिस्थापन विधि द्वारा, ठीक है, प्रतिस्थापन विधि द्वारा या फिर प्रतिस्थापन विधि से, ये लो, ये लिख दिया। इसके बाद में वापस से लिखो x प्लस वाई बराबर फोर्टीन समीकरण एक और x माइनस वाई बराबर आपके फोर समीकरण दो, ये दो समीकरण बन जाएंगे। फिर एक एक ले लो, समीकरण एक से, समीकरण एक से पहले समीकरण एक उठाओ तो वो हो जाएगा x प्लस वाई बराबर फोर्टीन, तो x को सेपरेट कर लो, किसी एक को सेपरेट करना मतलब अकेला बनाना है, तो x बराबर फोर्टीन, y इधर आके हो जाएगा माइनस का, y सॉरी y लिखना है इसको, ये y हो जाएगा माइनस का, इसको दे दो समीकरण तीन। फिर से समझो, दो समीकरण बनानी है अपन ने, फिर किसी भी एक समीकरण, चाहे समीकरण एक से या समीकरण दो से ले लो, उसको वापस से लिखो और उसमें से x या y किसी की वैल्यू को सेपरेट कर लो। जैसे x को सेपरेट किया तो y इधर आके माइनस का हो गया, बस। अब क्या करना होता है, एक लाइन लिखनी होती है। क्या लिखनी होती है? लाइन। वो लाइन क्या है देखो, वो लाइन ये है कि ये जो समीकरण तीन का मान है, मतलब x का मान, ध्यान से समझो, x का मान अब सुनना मेरी बात, इंपॉर्टेंट यहीं से बात शुरू हो जाती है। अगर आपने यहाँ पर समीकरण एक लिया है, इस जगह एक लिया है, तो आपको मान समीकरण दो में रखना है। समीकरण दो में रखने पर बहुत बड़ी चीज़ है, ठीक है, बहुत बड़ी चीज़ बता दी मैंने ये। X का मान समीकरण दो में रखने मत लिखो, जो विधि है वो लिखो, प्रतिस्थापन करने पर, प्रतिस्थापन, ठीक है, दो में प्रतिस्थापन करने पर x का मान समीकरण दो में प्रतिस्थापन या प्रतिस्थापित, प्रतिस्थापित कर दो और भी ज़्यादा बढ़िया हो जाएगा, प्रतिस्थापित, प्रतिस्थापित हो जाएगा ये, ये लो साहब, प्रतिस्थापित करने पर दो में। अगर यहाँ पर आप कहते हो नहीं हम तो एक ना लेके दो ले लेंगे, समीकरण दो से लिखेंगे, अगर दो यहाँ लेते हो तो फिर इस मान को समीकरण एक में रखना है, क्योंकि वरना जो यहाँ वैल्यू लोगे उसी में रख दोगे फिर तो क्या सेपरेट करी हो, तो फिर उसी का उसी में रह गया, ठीक है, ये जरूर ध्यान रखना। समीकरण एक लिया, इसी को इसी में रख दोगे फिर से, तो फिर वो मतलब क्या है उसका, इसको दूसरे अपोजिट में रखना है। अगर यहाँ पर दो लेते हो तो एक में रखना है, एक लेते हो तो दो में रखना है, बस इतना सा है। अब मान रखते हैं, देखिए आओ मान रखेंगे तो क्या वैल्यू बन जाएगी, देखो कि समीकरण दो का गिरा, जहां पर भी x है वहां फोर्टीन माइनस वाई रख दो, इस x की जगह रख दिया अपन ने फोर्टीन माइनस वाई, इस x की जगह, ये देखो ये वैल्यू, और माइनस वाई अपनी जगह ही है, बराबर फोर बराबर फोर, तो fourteen minus one y minus one y minus का टू वाई बराबर चार, फोर्टीन अपनी जगह रह जाएगा, फोर को ले आओ अंदर, टू वाई को भेज दो उधर ताकि प्लस में हो जाए, टू वाई उधर जाके प्लस का हो गया, फोर अंदर आके माइनस का हो गया, चौदह में से चार के बच के दस, तो टू वाई का टू वाई, दस के बटे में आ जाएगा दो, वाई का वाई, कट के पाँच बराबर वाई, तो वाई का मान आ गया पाँच, ठीक है। और अब इस वाई के मान को ध्यान से समझना, वाई के मान को, वाई के इस मान को, वाई के इस मान को समीकरण तीन में, समीकरण तीन में ताकि एक्स आ जाए, समीकरण तीन में प्रतिस्थापित करने पर या रखने पर, ठीक है, प्रतिस्थापित करने पर, बेहद आसान है। ये रहा तीन, x का x बराबर फोर्टीन का फोर्टीन माइनस वाई की जगह पाँच रखना है, y की जगह क्या रखें पाँच, तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी चौदह में से पाँच की तो नौ। बेहद ईजी है, ध्यान से समझो। सबसे पहले अपन को क्या करना है, थोड़ा स्टेटमेंट लिखो, हल प्रतिस्थापन विधि द्वारा समीकरण एक और समीकरण दो दे दो, फिर समीकरण एक ले लो, चाहे दो ले लो दो ले लो, एक ले लो एक ले लो। समीकरण एक से एक को लिया, उसमें एक्स या वाई किसी को भी सेपरेट करना है, कर लिया। फिर ये जो मान आया उसको समीकरण अगर यहाँ एक लिया तो दो में रखना है, दो लिया तो एक में रखना है। अभी अपन एक लिया था तो अपन दो में रख दिया, प्रतिस्थापित कर दिया। जहां पर भी एक्स था वहां पर फोर्टीन माइनस वाई, जैसे यहाँ पर था ना, तो इसके फोर्टीन माइनस वाई रख दिया, fourteen minus y minus y का माइनस वाई बराबर चार, चौदह का चौदह, एक वाई एक वाई दो वाई हो गया, लेकिन माइनस माइनस के इसलिए माइनस का चिन्ह रहेगा, minus one y minus one minus का टू वाई चार। फिर चार को अंदर लिया, टू वाई को उधर भेज दिया, तो चार इधर आके माइनस का हो गया, टू वाई उधर जाके प्लस का हो गया, चौदह में चार गया दस, टू वाई का टू वाई कट के वाई पाँच आ गया।
इसको समीकरण तीन में रखना होता है, फिर तीन में वन और टू का काम हो गया, जो तीसरा बचा था वो एक्स एक्स ला देगा, एक्स ला देगा तो वही हमें लाना है, तो एक्स बराबर फोर्टीन माइनस पाँच, तो एक्स बराबर नाइन आ गया, ठीक है। तो ये काफ़ी ईजी क्वेश्चन है, कोई दिक्कत नहीं, अपने आंसर को चेक भी कर सकते हो। कैसे कि एक्स की वैल्यू कितनी आई, नौ, और वाई की पाँच। यहाँ पर किसी में एक में, किसी में भी एक में रख के देख लो, उसका मान बराबर आना चाहिए। नौ और पाँच रख के चौदह आ रहे हैं, सही बात है। अगर इसी को नीचे वाले में रखना चाहते हो रख दो भले, एक्स की जगह नौ, वाई की जगह पाँच, नौ में से पाँच का चार आ रहा है, मतलब बैलेंस दोनों में रख सकते हो, चेक करना चाहो तो दोनों समीकरण को फुलफिल करना चाहिए, बराबर में जो वैल्यू है वो आनी चाहिए सोल्व करने के बाद में, ठीक है। तो ये था आपका पार्ट वन, बिल्कुल सही है ना, पार्ट वन था कौन सा, ये हो गया। अब बात करते हैं सेकंड पार्ट, काफ़ी बढ़िया है, बहुत ही बढ़िया है सेकंड पार्ट, एस माइनस टी, ठीक है, ध्यान से समझो पार्ट सेकंड को, S minus T, S minus T बराबर थ्री, बराबर है थ्री, और एस अपॉन टू और plus T upon two plus T upon two बराबर है आपके छः। हाँ देखो एस माइनस टी बराबर तीन है, एस अपॉन थ्री और टी अपॉन टू बराबर छः है, एस अपॉन थ्री है भाई, एस अपॉन यहाँ थ्री कर देना, ये है अपना क्वेश्चन, ठीक है ना। S upon three T upon two छः, एस माइनस टी तीन, ठीक है। बस सबसे पहले वही स्टेटमेंट अपना क्या हल लिखेंगे, और हल लिख के विधि का नाम लिखेंगे। कौन सी विधि अभी अपन जो कर रहे हैं वो है प्रतिस्थापन विधि, प्रतिस्थापन विधि द्वारा, प्रतिस्थापन विधि द्वारा। इसमें सबसे पहले अपन क्या लिख देंगे, एस माइनस टी बराबर तीन को समीकरण एक देंगे, और S upon three plus T upon two बराबर छः को समीकरण दो देना है, लेकिन देंगे नहीं अभी, क्योंकि हमेशा समीकरण को ऐसे एक लाइन का बनाना है, एक लाइन में आना चाहिए। यहाँ पर ये अपॉन में है, बटा तो खत्म करना पड़ेगा इसका, बटा कैसे खत्म करेंगे तो समझो ध्यान से, बहुत ईजी है। ये छः अपनी जगह, इसके नीचे वन रख लो, ठीक है, एलसीएम ले लो, वो देखो वन तो बन चुका, वन के साथ में कोई फेरबदल नहीं होगा, वो समीकरण एक वन लाइनर में इसको रहने दो, टू को वन लाइनर बना लो, इन दोनों का एलसीएम आया छः, तीन का भाग दिया दो, छः में दो बार, दो को एस से गुणा तो टू एस आ गया, टू एस, फिर टू का छः में तीन बार, तीन को टी से तो थ्री टी बराबर छः बटे एक का छः बटे एक, इसको कर लो वज्र गुणा, क्रॉस मल्टीप्लाई इसको इससे, यानी कि two S plus three T और छः को छः से छत्तीस, बहुत ईजी बन गया। बस ये बन गया अपना समीकरण दो। मतलब हमेशा इसको वन लाइनर बनाना है, और जब तक वन लाइनर नहीं बनना हो तो पहले एलसीएम ले लो, आके बना लो और फिर उसके बाद में सॉल्व करना है, ठीक है। अब ले लो भाई समीकरण, अगर एक लेना चाहते हो तो एक ले लो, दो लेना चाहो दो ले लो, वैसे भी इजी तो एक ही पड़ेगा। तो समीकरण एक से, समीकरण एक से लिया तो एस माइनस टी बराबर थ्री ये लिया अपन ने, तो क्या करो एस को सेपरेट कर लो तो टी को भेज दो उधर तो टी प्लस का हो जाएगा, ठीक है। बस इसको दे दो समीकरण तीन। अब समीकरण तीन ये बन गया, इसका मान रख देंगे अपन दो में, ठीक है। तो ऐसा रख लो कि समीकरण जो तीन हमने लिया है, समीकरण तीन मान लो, चाहे एस का मान मान लो, बात एक ही है, एस का मान भी लिख सकते हो, वो भी बढ़िया रह जाएगा कि एस का मान या एस के इस मान को, एस का मान, या आप चाहो तो एस के इस मान भी ज़्यादा बेटर बेस्ट, बेस्ट बैठ जाएगा, एस के इस मान को समीकरण दो में, ठीक है, समीकरण दो में प्रतिस्थापित करने पर, प्रतिस्थापित करने पर, तो देखो दो क्या है, ये रहा दो, टू एस की जगह रखना है थ्री प्लस टी, थोड़ा सा लंबा सोल्यूशन जाएगा, थ्री प्लस टी फिर प्लस थ्री टी बराबर छत्तीस, बस जहाँ एस था वहाँ पर थ्री प्लस टी रखा है, बाकी कुछ भी अपन नहीं किया है। अंदर मल्टीप्लाई कर लो तो ये आपके हो जाएंगे छः, दो तीन छः हो गया और दो टी हो गया, भाई बारी बारी गुणा होगा ना फिर इससे वहाँ, फिर तीन टी का तीन टी और छत्तीस, तो ये हो जाएंगे आपके छः का छः, दो और तीन पाँच टी हो गया बराबर छत्तीस, तो पाँच टी बराबर छत्तीस और छः चले जाएंगे तो माइनस के हो जाएंगे, तो पाँच टी बराबर तीस, ठीक है। तो टी की वैल्यू क्या हो जाएगी तीस बटा पाँच, भाई जो पाँच था बटे में चला जाएगा, तो टी की वैल्यू आ जाएगी आपके यहाँ पर छः। बस फिर क्या करते हैं बताओ, टी के इस मान को समीकरण तीन में, बहुत सही कहा आपने, टी के इस मान को समीकरण तीन में, समीकरण तीन में प्रतिस्थापित करने पर, ये पूरी बात लिख दो, ठीक है, प्रतिस्थापित करने पर। तीन कहाँ है, ये रहा, ये रहा, हम्म, तो एस का तो एस बराबर तीन प्लस टी की जगह छः, तो एस की वैल्यू हो जाएगी नाइन। बस एस और टी की वैल्यू निकालने तो एक आंसर तो ये हो गया, एक आंसर ये हो गया, ठीक है। तो काफ़ी ईजी है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं थी। ये देखो दोनों पार्ट अपने कंप्लीट हो गए। अब हम बात करते हैं तीसरे पार्ट की, ठीक है। तो ये अपना तीसरा पार्ट है, बाकी सोल्यूशन अपना वही रहेगा सेम टू सेम। क्या एक बात लिखनी है, प्रतिस्थापन विधि द्वारा, प्रतिस्थापन विधि द्वारा। तो देखो प्रतिस्थापन विधि द्वारा सॉल्व करेंगे अपने इसको, तो पहले समीकरण दे देंगे थ्री एक्स माइनस वाई बराबर तीन, समीकरण एक हो गया, और nine x minus three y बराबर नाइन समीकरण दो हो गया। फिर हम ले लेंगे समीकरण एक से, ठीक है, समीकरण एक से अगर अपन लिया तो थ्री एक्स माइनस वाई बराबर जो तीन था वो ले लिया अपन ने। इसको सेपरेट कर लो, तो सेपरेट करने में अब अपने पास में दिमाग लगाना पड़ेगा, थ्री को अंदर ले आओ और वाई को भेज दो उधर, ये सही बैठेगा तरीका। अगर आप यहाँ पर x को सेपरेट करना चाहोगे तो वो अपॉन वैल्यू चली जाए, कैसे कि थ्री एक्स आप ऐसे भेजना चाहो सपोज, y को उधर भेजा प्लस का हो गया, लेकिन x की वैल्यू क्या हो जाएगी थ्री प्लस वाई बटे में चली जाएगी। तो x को सेपरेट मत करो, y को अकेला बना लो, ज़्यादा बेटर है, ठीक है। तो यहाँ कहीं कहीं पर स्मार्ट स्टडी भी करनी है। तो ये y की वैल्यू, x की वैल्यू जाएगी समीकरण तीन अपने, जैसा कि आपने पिछले में भी किया था, ये दो इक्वेशन बनाई थी और तीन को सेपरेट किया था, वैसे ही सेपरेट हो गया। अब इस मान को किसके को, y को, y के इस मान को, y के इस मान को जो अपन लाइन लिखते हैं समीकरण दो में, क्योंकि एक तो अपन ले चुके, दो में प्रतिस्थापित करने पर ये लाइन लिखेंगे। तो करो प्रतिस्थापित, करा तो देखो क्या आया, दो कहाँ है, दो अपना ये रहा, तो देखो नाइन का तो नाइन एक्स की जगह, तो एक्स तो वही रहेगा, वाई की जगह रखेंगे नाइन एक्स माइनस ये एक्स है, नाइन एक्स माइनस थ्री और वाई की जगह रख देंगे थ्री एक्स माइनस थ्री, ठीक है, बराबर नौ। तो देखो nine x minus three y बराबर नौ, ये हो गया अपना, ठीक है ना। तो देखो सोल्व कर लो कि नाइन एक्स, अब बारी बारी गुणा करो, तीन को अंदर गुणा किया तो माइनस का तीन एक्स और माइनस माइनस हो गया प्लस, प्लस का नाइन बराबर नाइन। तो देखो इजी है, नाइन एक्स अपनी जगह ही है, माइनस थ्री एक्स ये नौ अपनी जगह ही, इस नौ को भी अंदर ले आओ। तो एक बात सुनो, इसको एक काम करो फिर आप छः एक्स लिख दो, नाइन एक्स में थ्री एक्स चला गया तो आपके सिक्स एक्स बच गए, ठीक, प्लस नाइन अपनी जगह ही, उस नाइन को भी अंदर ले आओ बराबर जीरो। तो क्या बन जाएगा सिक्स एक्स, नौ से नौ कट गया, सिक्स एक्स बराबर जीरो। तो x की वैल्यू हो जाएगी जीरो अपॉन छः, जीरो बटा छः, यानी x की वैल्यू हो जाएगी आपके जीरो। x की वैल्यू जीरो तो ऑफकोर्स y की भाई जीरो ही होगी, लेकिन लाइन लिखनी है अपन को, x के इस मान को, x के इस मान को समीकरण तीन में, तीन में प्रतिस्थापित करने पर, तीन का है वो रहा, x की तो जीरो रख दो, माइनस तीन बराबर y, ये तो जीरो हो गया तो माइनस तीन बराबर y। तो जहाँ पर भी अपने, सॉरी y जीरो तो नहीं हुआ, कोई दिक्कत नहीं है, कोई ज़रूर नहीं होता जीरो हो। तो x की वैल्यू तो जीरो हो गई और y की वैल्यू माइनस तीन हो गई। आराम से आप इसको चेक भी कर सकते हो इक्वेशंस में कि थ्री एक्स जीरो रखा तो जीरो माइनस वाई की जगह रख दो माइनस तीन, तो दो माइनस तीन रखोगे तो माइनस माइनस हो जाएंगे प्लस, तो प्लस तीन और प्लस तीन बराबर आ जाएंगे, ठीक है। अगले में नाइन इंटू एक्स जीरो का तो वो तो जीरो हो गया, माइनस थ्री और माइनस थ्री तो minus three minus three plus three और प्लस थ्री मतलब प्लस नाइन हो जाएंगे, minus three into minus three, बिल्कुल सही बात है। दोनों समीकरण में जहां पर एक्स और वाई वहां पर वैल्यू रखेंगे तो इस जगह वैल्यू रखने पर ये वाला मान आ रहा है, बिल्कुल परफेक्ट है। अपना Part-3 भी बिल्कुल सही हो गया। अब अपन बात करते हैं Part-4 की, Part-4 की। और चौथा पार्ट क्या है अपना, चौथा पार्ट है zero point two x, zero point two x plus zero point three y, ये बढ़िया क्वेश्चन है पॉइंट्स में, थ्री वाई बराबर one point three, one point three. और अगला क्वेश्चन क्या है, वो है आपका zero point four x, zero point four x plus zero point five y बराबर क्या है, बराबर दो पॉइंट तीन, दो पॉइंट तीन ये है, ठीक है। चलो फिर सोल्यूशन स्टार्ट करते हैं अपन हल, और हल में वही अपन लिखेंगे पहले, सबसे पहले क्या लिखेंगे, प्रतिस्थापन विधि द्वारा, प्रतिस्थापन विधि द्वारा, और समीकरण दे देंगे एक और दो। लेकिन अभी अपन यहाँ पर थोड़ा मामला अलग है, ध्यान से समझना।
इनको अपन समीकरण एक और दो सीधे नहीं देंगे। पहले हम चाहते हैं कि पॉइंट का झमेला मिटे, पॉइंट का सोल्यूशन करना बहुत ही मुश्किल है, पहले इनको हटाएंगे। तो पहले सिर्फ मैंने इतना सा उतारा है, इसका समाधान करते हैं। देखो क्या समाधान है इसका, कि एक बात बताओ, पॉइंट के बाद में एक संख्या है तो पॉइंट को हटा के बटे दस लिख लूँ, ठीक है, दो बटे दस एक्स हो गया, ऐसे ही तीन बटे दस वाई का वाई रह गया, और तेरह बटे दस, मतलब सबका पॉइंट खत्म हो गया। पॉइंट के बाद में एक एक संख्या थी, तो एक्स वाई को संख्या मत मान लेना, संख्या देखनी है, तो दस हो गया। अब क्या हुआ, इधर एलसीएम ले लिया दस, दस का दस में एक बार तो ऊपर आ गया टू एक्स, ये ध्यान रखना इसके साथ मल्टीप्लाई होता है, इधर हो जाएगा थ्री वाई बराबर तेरह बटे दस, तो क्या बन जाएगा two x plus three y अपनी जगह है, तेरह बटे दस अपनी जगह है, ये दस ऊपर चला जाएगा भाई, दस अभी अब बटे में इधर जाके ऊपर चला जाएगा, दस से दस कट, तो क्या बन गया समीकरण two x plus three y बराबर तेरह। ये अपना बन गया समीकरण एक, मतलब समीकरण एक अब जाके सही हुआ है, थोड़ा सा लेंदी जाएगा। वैसे अब अपन देखते हैं समीकरण दो वाली लाइन को, कौन सी को, इसको 0.4 वाली, 0.4 प्लस 0.5 वाई बराबर 2.3, इसको देखते हैं। सेम वही चार बटे दस पॉइंट हटा लो, पाँच बटे दस पॉइंट हट गया, और तेईस बटे दस इसका भी पॉइंट हट गया। एलसीएम आ गया दस, तो दस का दस में तो अच्छा यहाँ पर एक्स था, एक्स लगा दो, ये वाई था, तो ये एक्स और वाई, तो four x plus five y बराबर तेईस बटे दस, तो क्या हो जाएगा four x plus five y अपनी जगह ही है और तेईस बटे दस अपनी जगह, ये दस जाके इधर मल्टीप्लाई में चला जाएगा। एलसीएम सोल्व करना आता ही ना, दस का दस में भाग एक बार गया, एक को फोर एक्स से गुणा तो फोर एक्स ही आएंगे, दस का दस में एक बार, एक को फाइव वाई तो फाइव वाई आना है, इससे कट गया, तो four x plus five y बराबर तेईस, ये आपका बन गया समीकरण दो। ठीक है, अब दोनों समीकरण बनने के बाद अब क्या करेंगे अपन, समीकरण एक या दो कोई सा भी ले लो, ठीक है, अब लेंगे अपन समीकरण एक से, अब जाके कंप्लीट हमारे पास समीकरण आए, तो समीकरण एक से एक क्या है, two x plus three y बराबर तेरह, किसी एक को सेपरेट कर लो, किसी को भी कर लो, वैल्यू तो बटे में ही जाएगी, तो तेरह माइनस तीन वाई उधर जाके, तो एक्स की वैल्यू जाएगी तेरह माइनस तीन वाई बटे दो, ठीक, ये बटे में वैल्यू जाएगी। ये समीकरण तीन, क्या लाइन लिखते हैं इसके बारे में बताओ, समीकरण तीन के इस मान को, समीकरण तीन के इस मान को समीकरण दो में, भाई एक ही लिया था दो में रखेंगे, दो में रखने पर, दो में रखने पर दो कहाँ है, ये रहा। अब ध्यान से समझना, four x plus five y है, फोर की जगह तो फोर, एक्स की जगह ये पूरा पूरा का पूरा तेरह माइनस तीन वाई बटे दो bracket close plus five y plus five y बराबर तेईस का तेईस, ठीक है। हल्का हो जाएगा साहब, इससे कट जाएगा, मल्टीप्लाई में इसलिए कट जाएगा वरना नहीं कटता। फिर वो दो बचे ना, उस दो को अंदर मल्टीप्लाई कर लेंगे तो दो दो का तेरह से किया तेरह दूनी छब्बीस, फिर दो का तीन से किया तो माइनस का छः वाई, ये पाँच वाई और तेईस का तेईस, और ये छब्बीस छः वाई पाँच वाई, छब्बीस अपनी जगह ही है, छः वाई और पाँच वाई तो पीछे बचा वन वाई, वन लिखने की जरूरत नहीं क्योंकि पाँच वाई प्लस का था, छः वाई माइनस का था तो एक वाई बचा, लेकिन माइनस की बड़ी वैल्यू थी तो वन, तो वन लिखने की जरूरत नहीं होती, बराबर तेईस। बहुत ईजी, क्या करो, छब्बीस को अपनी जगह रहने दो, तेईस को लिया हो अंदर तो तेईस आ गया माइनस का, और वाई को भेज दो उधर तो वाई चला हो गया प्लस का, तो तीन आ गया, वाई का मान कितना आ गया तीन, भाई छब्बीस में तेईस के तो तीन तो आया, बेहद आसान है। अब इसको समीकरण तीन में रखना है, तीन कहाँ ये रहा, ठीक है। तो नेक्स्ट पेज में करने की बजाय अपन यही कर लेते हैं, वरना दोबारा लिखना पड़ेगा अपन को। तो एक बात लिखनी है आपको, मैं बता दूं आपको फिर से, वो बात ये रहेगी कि y के इस मान को, चलो नेक्स्ट पेज में करा ही देता हूँ, y के इस मान को, y के इस मान को समीकरण तीन में, समीकरण तीन में रखने पर या प्रतिस्थापित करने पर, इसकी जगह आप प्रतिस्थापित वर्ड यूज कर सकते हो, बढ़िया रहेगा क्योंकि विधि प्रतिस्थापन है। तो x बराबर x बराबर तेरह माइनस तीन है, देखो तेरह माइनस तीन वाई तो है, तो y की जगह तीन रख लेंगे बटे दो है, ठीक है, y की जगह तीन रख लेंगे बटे दो है, तो x की वैल्यू क्या हो जाएगी तेरह माइनस नौ बटे दो, ठीक है। तो x की वैल्यू तेरह में से नौ हो गया तो चार बटे में दो है, तो x की वैल्यू हो जाएगी दो। बेहद आसान हो गया, यानी x की वैल्यू तो आ गई अपने पास में दो और y की वैल्यू आ जाएगी अपने पास में तीन। तो कोई मुश्किल क्वेश्चन बिल्कुल भी नहीं है। सोल्यूशन थोड़ा सा ऐसा होता है कभी कभी पॉइंट्स वाला, लेकिन दिक्कत नहीं है, पॉइंट्स में नहीं रखना और बटे में नहीं रखना। फिर मेरी बात सुन सुन लो, किसी भी क्वेश्चन को पॉइंट्स में नहीं रखना है ताकि सोल्यूशन ईजी पड़े, और किसी भी क्वेश्चन बटे में मत रखो ताकि ईजी पड़े सोल्यूशन, ठीक है, ये ध्यान रखना है। अब अपन नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं जो अपना Part-5 होगा ना। Part-5 अपने है root two x three y, part five है root two x plus root three y बराबर जीरो, और इसी में सेकंड जो है वैल्यू दे रखी है वो है अपनी थ्री एक्स आठ y zero, root three x minus आठ वाई है वो, माइनस आठ वाई बराबर जीरो। वही सेम सोल्यूशन रहेगा अपना हल, और हल में अपन क्या लिखेंगे, प्रतिस्थापन विधि द्वारा, प्रतिस्थापन विधि द्वारा।
वैसे सेम टू सेम रूट में इसमें तो कोई दिक्कत भी नहीं है, इसको समीकरण एक दे देंगे अपने, ये लो बराबर जीरो समीकरण एक दे दिया, और root three x minus root आठ वाई बराबर जीरो को समीकरण दो दे दिया। सबसे पहले अपन लेंगे समीकरण एक से, ठीक है, समीकरण एक से लेते हैं। समीकरण एक आपके पास में ये रूट टू एक्स बराबर में माइनस को भेज दो, क्योंकि अपन को सेपरेट करना है किसी एक्स या वाई को। थ्री वाई को तो भेजा, थ्री वाई माइनस का हो गया, तो एक्स की वैल्यू हो जाएगी माइनस का रूट थ्री वाई तो है ही, और नीचे आ जाएगा बटे में रूट टू, भाई ये इसके साथ में गुणा में है तो बटे में आ जाएगा, तो ये माइनस की रूट थ्री हो जाएगा, या फिर इसको आप ऐसा भी लिख सकते हो, देखो ऐसा भी एक्स बराबर माइनस लग जाएगा और इकट्ठा लगा दो चाहे थ्री वाई बटे दो, ये भी सही है एक्स की वैल्यू, या फिर ये भी सही है, एक ही बात है, ध्यान रखना कोई फर्क नहीं पड़ता साहब। ये आ गया अपना एक्स की वैल्यू, समीकरण तीन दे दो इसको। एक्स के इस मान को, एक्स के इस मान को समीकरण दो में, भाई एक तो ले लिया था तो दो में प्रतिस्थापित करने पर, दो में प्रतिस्थापित करने पर, दो कहाँ है, ये रहा, रूट थ्री एक्स, ठीक है, माइनस सॉरी एक्स की जगह तो रखना है तो रूट थ्री की थ्री तो एक्स की जगह रख देंगे अपन, minus root three y upon root two, एक ही बात है, मैं ये वाला वैल्यू रखना, बात एक ही है, कन्फ्यूज मत होना, एक साथ भी रख सकते थे वरना अलग भी रख सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। Root three x bracket close minus root आठ वाई बराबर जीरो। अब देखो कुछ भी नहीं कट रहा, अगर ये से कट जाता तो हल्का हो जाता, लेकिन नहीं कट रहा। रूट थ्री को ये ऊपर वाले ऊपर गुणा ऐसा होता है ये, ठीक है, तो ध्यान रखें। रूट थ्री को माइनस रूट थ्री से गुणा किया तो ओनली थ्री, भाई तो जानते होंगे आप, root three root three only three मैंने रूट का नॉलेज करवा रखा है, लेकिन प्लस माइनस माइनस हो गया, और वाई बटे में रूट टू का रूट टू, इधर रूट आठ वाई अपनी जगह ही है और बराबर जीरो, इसके नीचे ले लो एक, ले लो एलसीएम, एलसीएम आएगा रूट टू, रूट टू का रूट टू में एक बार एक को थ्री वाई से तो माइनस का थ्री वाई आना है एज, ठीक है। फिर इधर रूट टू, रूट टू को एट से करोगे तो रूट हो जाएगा सिक्सटीन, ध्यान रखना रूट रूट गुणा हो जाता है, रूट दो को जब रूट आठ से गुणा करेंगे तो रूट सोलह हो जाएंगे वो, ठीक है, बराबर जीरो। अब यहाँ स्मार्ट स्टडी करनी है, क्या करनी है, स्मार्ट स्टडी। कैसे करेंगे स्मार्ट स्टडी, कि माइनस थ्री वाई अपनी जगह है, माइनस का माइनस, और रूट सोलह को लिख सकता हूँ चार, बिल्कुल ये स्मार्ट स्टडी करनी। सोलह में अगर माता पची रोज लंबा चल जाएगा, सोलह को क्यों नहीं चार लिख दिया जाए, रूट के बाहर चार हो जाएंगे, ठीक है, नीचे रूट टू बराबर जीरो। अब कर दो इसको क्रॉस मल्टीप्लाई, तिरछा गुणा, इसको इससे किया, इसको इससे किया, माइनस का थ्री वाई और माइनस का फोर वाई हो गया माइनस का सेवन वाई, और जीरो को इससे किया तो ये हो गया जीरो। तो ध्यान रखना y की वैल्यू हो जाएगी जीरो बटे माइनस सात, वाई सात नीचे चल जाएगा तो y की वैल्यू हो जाएगी जीरो, y जीरो हो गया, ठीक है, बहुत आसान है। अब क्या लिख देंगे, y के इस मान को, y के इस मान को हम कहाँ रख देंगे, y के इस मान को हम समीकरण तीन में, ठीक है, समीकरण तीन में प्रतिस्थापित कर देंगे। तीन का है अपना ये रहा, X बराबर एक्स बराबर एक्स बराबर माइनस थ्री वाई की जगह तो रख देंगे अपन जीरो, ठीक है, और बटे में दो, तो पूरा डिपार्टमेंट ही जीरो हो गया, ठीक है भाई। अगर किसी की भाई ये हो गया जीरो बटे दो, जीरो बटे दो माइनस हो चाहे रूट में कुछ भी हो, तो x की वैल्यू भी क्या हो जाएगी जीरो, क्योंकि जीरो सबको जीरो कर देता है, चाहे डिवाइड में हो चाहे भाग में हो चाहे मतलब गुणा में हो, वो जीरो कर देता है। तो x की वैल्यू भी जीरो और y की वैल्यू भी जीरो। ये था पांचवा पार्ट, बेहद ही आसान, ठीक है। अब अपन बात करते हैं अपने छठे पार्ट की। छठा पार्ट वापस से अपॉन में थ्री एक्स बटे दो, छठा जो पार्ट है देखो, छठा पार्ट अपना थ्री एक्स बटे में दो है और माइनस का फाइव वाई है, माइनस का फाइव वाई बटा तीन है, माइनस का फाइव वाई, भाई थोड़ा सा लिखना पड़ेगा, माइनस का फाइव वाई बटे तीन है, ठीक है, माइनस का फाइव वाई बटे तीन है बराबर माइनस दो है, बराबर माइनस का दो है, और ये एक्स बटा तीन है, ठीक है, एक्स बटा तीन प्लस वाई बटे दो बराबर तेरह बटा छः, तेरह बटे छः प्लस में है वाई बटे छः। देख लेते हैं एक बार, छः एक दो है, देखो three x upon two minus five upon three minus two और एक्स अपॉन टू वाई बटे दो है, ठीक है, ये क्या है वाई बटे दो है, ये भी अपन को ध्यान रखना पड़ेगा। ये था अपना क्वेश्चन। लास्ट छठा part very easy, three x upon two minus five y upon three बराबर माइनस टू और वाई अपॉन टू तेरह बटे छः x upon three, x upon three, ये था साहब, ठीक है। चलिए लिखेंगे क्या, हल, और हल में क्या लिखेंगे, किस विधि का नाम लिखेंगे, हल में लिखेंगे प्रतिस्थापन विधि द्वारा। प्रतिस्थापन विधि द्वारा। प्रतिस्थापन विधि क्या कहती है कि सबसे पहले समीकरण एक और दो नाम देना है, लेकिन जो संख्या पहले से ही बटे में इसको अपन एक और दो नहीं दे सकते। तो देखो पहले पूरी बात समझो, इसको पहले वन और टू जैसा बनाते हैं, क्या एक लाइन का बनाते हैं इसको, क्या करेंगे वन लाइन में बनाएंगे, तो इसका ले लेंगे एलसीएम। एलसीएम आ गया छः, दो का भाग छः में तीन बार, तीन को तीन एक्स और नाइन एक्स, इसका दो बार ये दस वाई और ये माइनस टू, क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा ये, इसको इसने किया तो ये तो हूबहू आ जाएगा भाई, वन पे कोई फर्क पड़ा नहीं, और ये हो जाएगा माइनस का बारह, ठीक, कोई कॉमन आ नहीं रहा वरना थोड़ा हल्का कर सकते थे, कोई बात नहीं। ये समीकरण बन गया एक, अब बना एक, दो पे आ जाओ, x upon three plus y upon two बराबर तेरह बटे छः, एलसीएम छः आ गया, दो होगा तो two x plus three y बराबर तेरह बटे छः, ठीक है, हाँ थ्री वाई। तो अब क्या हो जाएगा, इसको इससे इसको इससे इसको इससे किया तो यह तो हो जाएंगे छः दूनी बारह एक्स अठारह वाई और तेरह छः अठहत्तर सेवेंटी एट। अब आप इसमें कॉमन जा रहे हो तो कॉमन ले सकते हो, सेवेंटी एट है, जैसे इसमें तो कुछ भी कॉमन नहीं जा रहा था, ठीक है, क्योंकि इसका दो दो बार दो सॉरी तीन बार तीन तीन नौ हो जाएगा, दो और दस हो जाएगा, हाँ ठीक, कोई कॉमन नहीं जा रहा था। यहाँ पर अगर कॉमन जा रहा हो, छः कॉमन जा रहा है, तीनों में जाना चाहिए, ऐसा कॉमन आना चाहिए तीनों में जाए। छः की टेबल आती है, छः की टेबल छः, बिल्कुल सही है, छः कॉमन ले लिया तो छः दूनी बारह प्लस तीन वाई और इधर अठहत्तर। अब two x plus three y बराबर अठहत्तर बटे छः, तो two x plus three y बराबर तेरह छः अठहत्तर, ठीक है। ये समीकरण दो बन गया साहब, बहुत ईजी है। अब हम वही लाइन लिखेंगे, क्या समीकरण एक और दो तो बन चुके, कोई सा भी एक लेंगे, चाहे अब तो कोई सा भी ले लो, वन ले लो, टू ले लो, तो लेंगे तो चलो अपना सिस्टम एक रख लेते हैं, हमेशा एक ही ले लेते हैं, सही रहेगा। समीकरण एक्स है nine x minus ten y बराबर माइनस ट्वेल्व, किसी को एक सेपरेट कर लो तो नाइन एक्स बराबर माइनस ट्वेल्व, टेन वाई उधर जाके हो जाएगा प्लस का, और अब एक्स की वैल्यू सेपरेट आ जाएगी, ठीक है, क्या आ जाएगी एक्स की वैल्यू सेपरेट, चाहो तो आप एक साथ ही कर लो, कोई दिक्कत भी नहीं है वैसे तो, कैसे, लेकिन स्टेप वाइज चलना पड़ेगा। एक्स बराबर माइनस बारह प्लस टेन वाई और ये नौ आ जाएगा बटे बस, थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड वैल्यू, चिंता मत करो, जितनी बड़ी वैल्यू होगी सोल्यूशन उतना ईजी पड़ जाएगा, चिंता वाली कोई बात नहीं है। ये समीकरण तीन, ठीक है, सॉरी एक्स के इस मान को, एक्स के इस मान को, एक्स के इस मान को समीकरण दो में, समीकरण दो में प्रतिस्थापित करने पर, ठीक, दो का ये रहा, टू का तो टू, एक्स की जगह रखेंगे अपन माइनस बारह प्लस दस वाई बटे नौ प्लस थ्री वाई, बाकी as it is three y बराबर तेरह। चिंता मत करना, बड़ा आसान सोल्यूशन है। कट रहा होता तो काट देता, नहीं कट रहा। दो को बारह से गुणा किया तो माइनस का ट्वेंटी फोर, दो को दस से किया तो बीस वाई, ठीक है, बटे में नौ का नौ, इधर थ्री वाई बराबर तेरह। अब ले लेंगे साहब इसका एलसीएम, ठीक है, नीचे वाले एलसीएम है नौ, थोड़ा मैं अलग पेन से लिख देता हूँ ताकि समझ में आ जाएगा, तो ध्यान से समझो। हाँ, अब देखते हैं हमने इसका एलसीएम है नौ, नौ का नौ में एक बार, तो एज इट इज़ ऊपर वाली वाली पूरी पूरी वही आ जाएगी, चौबीस plus twenty y, twenty y का ट्वेंटी वाई हो गया। और इधर अपन अगर बात करें तो वन का नौ में नौ, नौ को तीन से करेंगे तो सत्ताईस वाई, ठीक, बराबर तेरह का तेरह। अब तो पेज तो बदलना पड़ेगा, तो देखो पेज बदल लेते हैं, इसको वैल्यू चेक कर लेंगे फिर से कि सत्ताईस वाई और बीस वाई ये आपके हो गए फोर्टी सेवन वाई, क्या हो गए फोर्टी सेवन तो हो गए वाई के, फोर्टी सेवन तो हो गए वाई के, ठीक, और ट्वेंटी फोर माइनस के है ही, माइनस के ट्वेंटी फोर अपनी जगह ही है, दो अपनी जगह ही है, तेरह अपनी जगह ही है, ठीक है ना, ये मामला था। दो नौ है नीचे, सॉरी ओके नौ है, तो ये दो नहीं है, इसको नौ कर लेंगे, बाकी अपना सेम ही है, ये हो जाएंगे नौ, ठीक ठीक। इसके नीचे वन क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, इसको इससे किया तो कोई फर्क नहीं पड़ा। Forty seven y minus twenty four और बराबर नौ को करेंगे तो नौ तीस सत्ताईस, हाथ से लगी दो, और नौ के नौ नौ दो ग्यारह, तो देखो फोर्टी सेवन वाई बराबर एक सौ सत्रह अपनी जगह ही है, ट्वेंटी फोर उधर जाके हो जाएंगे प्लस के, तो फोर्टी सेवन वाई बराबर सात चार ग्यारह, हाथ से लगी एक, दो एक तीन चार, एक सौ इकतालीस, तो y बराबर एक सौ इकतालीस बटे सैंतालीस, आप जानते हो तीन बार कटेगा एग्जैक्ट, तो y की वैल्यू आ जाएगी तीन। Y के इस मान को, y के इस मान को, इस मान को समीकरण तीन में, ठीक है, प्रतिस्थापित करने पर, समीकरण तीन क्या कहता है साहब? समीकरण तीन कहता है ये रहा, x बराबर x बराबर माइनस बारह प्लस प्लस आपके हैं दस वाई बटा दस, दस वाई बटा नौ, बटा नौ ही है ना, बिल्कुल बटा नौ है। तो देखो x की वैल्यू क्या हो जाएगी, माइनस बारह अपनी जगह ही है, प्लस दस वाई की जगह रख देंगे तीन, ठीक है, बटे नौ, तो x की वैल्यू हो जाएगी आपके माइनस बारह प्लस तीस बटे नौ, तो x की वैल्यू क्या हो जाएगी, तीस में से बारह चले गए तो अट्ठारह बच गए प्लस के, क्योंकि बड़ी वैल्यू प्लस की है, कट गया साहब। x की वैल्यू क्या आ जाएगी दो। तो काफ़ी ईजी है, y की वैल्यू तीन, x की वैल्यू दो, थोड़ा सा लेंदी सोल्यूशन ज़रूर हुआ, लेकिन कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, वेरी इंटरेस्टिंग। ये था अपना क्वेश्चन नंबर जो था इसका छठा पार्ट, ठीक है, मतलब छः के छः पार्ट अपन ने कंप्लीट कर लिए हैं, जो आपके छः पार्ट दे रखे थे, छः के छः पार्ट कंप्लीट। चौथा भी, तीसरा पहले कर लिया था, चौथा, पांचवा, छठा, छः के छः पार्ट, ज़बरदस्त क्वेश्चन थे, I think पढ़ के मज़ा आ गया होगा। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट बहुत ही शानदार था जो हमने कंप्लीट किया। अब रहता है question number second. Question number second काफ़ी ईजी है, थोड़ा अलग तरह से उसको मैं समझाऊंगा आपको। ये अपना क्वेश्चन नंबर सेकंड है, ये कह रहा है कि two x plus three y बराबर ग्यारह और two x minus four y बराबर ट्वेंटी फोर को हल कीजिए और m का वह मान ज्ञात कीजिए जो y बराबर एम एक्स प्लस थ्री हो, हो। तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, आप नीचे वाले किसी को पढ़ो ही मत, नीचे वाले वैल्यू को पढ़ो ही मत, दोनों समीकरण को देखो, पहला समीकरण दूसरा समीकरण देख लिया, दोनों समीकरण को हल करना है, x और y की वैल्यू निकालनी है, निकल गई, जो प्रतिस्थापन विधि से जो किया था ना वैसे करेंगे। X और y की वैल्यू निकालने के बाद में x और y की वैल्यू रख देंगे तो m आ जाएगा, बस इतना सा ही घुमाने की कोशिश की, चिंता नहीं करना। सॉल्यूशन लिखेंगे पहले और अपने इसको प्रतिस्थापन विधि से ही सोल्व करेंगे, ठीक है। चलिए तो पहले अपन लिखेंगे हेडिंग, शुरुआत में लिख दो चाहे आप, प्रतिस्थापन विधि, द्वारा, या फिर समीकरण उतार के भी लिख सकते थे। समीकरण पहला है two x plus three y बराबर ग्यारह, दूसरा है two x minus four y बराबर माइनस का ट्वेंटी फोर, समीकरण दो। सबसे पहले अपन क्या लेंगे, समीकरण एक से। ए क्या कहता है, two x plus three y बराबर ग्यारह, तो क्या करो किसी एक को सेपरेट कर लो एक्स को, तो ग्यारह माइनस तीन वाई, तो एक्स की वैल्यू हो जाएगी ग्यारह माइनस तीन वाई बटे दो, ये आपका एक्स हो गया। इसको दे देंगे अपन समीकरण तीन, ठीक है। बाकी वही सेम टू सेम कहानी है अपनी कि समीकरण तीन के इस मान को समीकरण दो में, ठीक है, समीकरण दो में रखने पर, दो में रखा ये रहा दो, टू की टू, एक्स की जगह रख देंगे ग्यारह माइनस तीन वाई बटे दो, ठीक है, माइनस चार वाई बराबर माइनस का ट्वेंटी फोर, कोई दिक्कत नहीं है। टू से टू कट गया, पीछे ग्यारह माइनस तीन वाई ये बचा, इधर चार वाई और इधर ट्वेंटी फोर, तो देखो ग्यारह तीन वाई चार वाई ये हो गया सात वाई और ट्वेंटी फोर, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, सात वाई, एक काम करो ट्वेंटी फोर को अंदर ले आओ, इधर ले आओ, तो ट्वेंटी फोर हो जाएंगे प्लस के और सात वाई को उधर भेज हो जाएंगे माइनस के, तो प्लस के, वो भी प्लस के हो जाएंगे, ठीक है, दोनों तरफ फायदा हो गया। प्लस में सॉल्व करना ईजी पड़ता है, इसलिए ये आपके हो जाएंगे पैंतीस बराबर सात वाई। बहुत आसान हो गया ना, क्या कि पैंतीस बटे सात हो गया बराबर वाई, यानी कि वाई की वैल्यू जो निकल के आ गई सात में पैंतीस, तो वाई आ गया अपने पाँच, वाई पाँच आ गया। और आपको पता है इसके बाद क्या करते हैं, वाई के इस मान को, वाई के इस मान को कहाँ पर रखते हैं, इस मान को समीकरण तीन में, ठीक है, समीकरण तीन में प्रतिस्थापित करने पर यह बात लिख सकते हो। समीकरण तीन कहाँ है साहब, समीकरण तीन है ये रहा, इसको अपन करते हैं नेक्स्ट पेज पर। तो देखो x बराबर ग्यारह माइनस तीन वाई, ग्यारह माइनस तीन इंटू वाई की जगह रखेंगे अपन जो अपना मान आया था अभी, मान आया था पाँच बटे दो में है ना, ठीक है, पाँच और बटे हैं दो, तो x की वैल्यू क्या हो जाएगी ग्यारह माइनस पंद्रह बटे दो, तो x की वैल्यू हो जाएगी माइनस चार, भाई पंद्रह में से ग्यारह गई तो माइनस का चार बच गया, माइनस की वैल्यू बड़ी है, तो x की वैल्यू हो जाएगी माइनस के दो। मतलब हमारे पास में x और y की वैल्यू दोनों की आ गई, y था पाँच और x है आपके माइनस दो, ठीक, ओके। अब अपन बात करते हैं इसकी, जो इसने कहा था ना इसकी वैल्यू निकालो, जो चीज़ गिवन थी, अब इसमें आ जाते हैं। अब y बराबर एम एक्स प्लस थ्री है क्या, देख लेते हैं, एम एक्स प्लस थ्री है, एम एक्स प्लस थ्री। अब आओ इधर, y की जगह रख देंगे पाँच, ये रहा देखो y का मान गिवन है ये रहा। आप चाहो तो थोड़ा स्टैंडर्ड का सोल्यूशन बना दो, इसको इक्वेशन चार दे दो, ठीक, और इसको इक्वेशन दे दो पाँच। अब यहाँ लिख दो y की जगह रख दो पाँच एक्स एम का एम, एक्स की जगह दो माइनस टू और थ्री का थ्री, और ये लिखो समीकरण चार व समीकरण पाँच से। कैसे कि भाई आपने y को पाँच कहाँ से रखा, समीकरण हमने रखा साहब चार की वजह से। X का माइनस टू कहाँ से रखा, समीकरण पाँच की हेल्प से। तो बहुत शानदार सोल्यूशन हो जाएगा समीकरण चार और पाँच से, थोड़ा बेस्ट होगा। मैथ्स में फुल आउट ऑफ फुल तभी आएंगे जब थोड़ा स्टेटमेंट अच्छे से लिखोगे, ठीक है। माइनस टू को एम से गुणा किया तो माइनस का टू एम और थ्री का थ्री। अब पाँच अपनी जगह ही है, थ्री को उधर भेज दो तो माइनस का थ्री हो जाएगा, माइनस का टू एम अपनी जगह ही है। तो पाँच में से तीन गया तो दो बचा, बराबर माइनस का टू एम, ठीक। तो क्या हो जाएगा, ये टू अपनी जगह ही है, इस टू को नीचे भेज दो बटे में तो माइनस का माइनस के साथ में ही जाता है वो, इसे कट जाएगा, माइनस वन आ गया एम की वैल्यू। एक ही बात है, कैसे भी लिखो, चाहे एम बराबर माइनस वन लिखो चाहे वैसे लिखो। तो बहुत ही शानदार एक्सरसाइज है, बहुत ही शानदार क्वेश्चन थे स्टैंडर्ड के। पहले अपन को करना कुछ भी नहीं था, घुमाने की कोशिश की होगी इसने आपको, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है कि पहले अपन को क्या करना था इसमें, कि पहले हम गए थे इसके अंदर एक्स और वाई की वैल्यू निकालने के लिए, एक्स और वाई की वैल्यू निकाल ली जो प्रतिस्थापन विधि से करते हैं, और उसके बाद में उसने एम का मान पूछा था तो इसमें रख देंगे तो एम की वैल्यू आ जाएगी। इस हिसाब से जो अपने आज एक्सरसाइज की अपने ये पूरी की पूरी आपकी 3.2 का पहला क्वेश्चन कंप्लीट और क्वेश्चन नंबर सेकंड भी शानदार तरीके से कंप्लीट। अब जो इसका क्वेश्चन नंबर थ्री है ना, वो दुनिया का सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें शायद पाँच या छः पार्ट है मेरे हिसाब से, पूरा कंफर्म तो याद नहीं है मुझे, पाँच या छः पार्ट है। इस सारे के सारे वर्ड प्रॉब्लम वाले हैं, मतलब लाइक जो रीजनिंग पढ़ते हैं ना Competitive एग्जाम, नौकरी एग्जाम्स में, वैसे वाले क्वेश्चन है पूरे थ्योरेटिकल। उनको पढ़ पढ़ के पहले उनको इक्वेशन बनानी है, फिर उसकी वैल्यू निकालनी है। तो ये हंड्रेड परसेंट एक ही क्लास में इसको कंप्लीट करेंगे। बहुत शानदार क्लास होगी ये भी। आज की क्लास जैसे शानदार थी वैसे ही ये भी शानदार क्लास आपकी होने वाली है। बस पढ़ते जाइए, जैसा भी कोई भी डाउट अगर रह जाए तो कमेंट कर दिया करो, उसका सोल्यूशन आपको नेक्स्ट क्लास मिल जाएगा। और I think सारी चीज़ें आपको समझ में आती जा रही होगी, ठीक है। कोई भी डाउट हो तो कमेंट कर दिया करो, ठीक है ना। ओके।